next category है perfectly elastic collision in 2D हमने कहां से start की collision? elastic collision in 1D V1 V2 के formula is elastic collision in 1D फिर हमने क्या किया? in-elastic collision in 1D तो आज हम क्या करेंगे? elastic collision in 2D तो elastic collision in 2D का अपनल energy loss नहीं है तो पहली चीज़ यह diagram में 2 balls है एक M1 moving with U1 और यह M2 lying at rest को टकर मारती है एक ball इधर तो एक ball इधर rule no.1 जब यह टकर मारेगी head-on collision नहीं हो सकती क्या head-on collision में में reverse back हो जाती है टकर ऐसी कही होगी angle पही होगी थोड़ी सी उपर-nीचे balls ऐसी रही होगी तब ही तो उपर-nीचे कही एड़ी जाएंगी दूसरा rule यह table के ऊपर balls पड़ी है यह ऐसा diagram नहीं है यह ऐसा diagram है एक ball यह पड़ी हुई है यह balls को टकर मारती है एक इधर एक इधर तो इस पूरे diagram को मैंने ऐसे बनाए तो कोई यह ना कहे ball हवा में उड़ गई इसका weight नीचे सो गिरेगा यह table के ऊपर चल रही है ठीक है बहुत लोग सो सकते है अगर यह imagine कर भी पाऊँगे तो मैं खुल बोलूँगा यह प्रोजेक्टल ही हो जाएगी अगर यह हवा में उड़ गई तो लगता नहीं प्रोजेक्टल दिना गिरेगी भाव में है ही नहीं है table के ऊपर चल रही है ठीक हो गया तो m1 आया u1 m2 rest पे x के साथ एक angle theta1 एक angle theta2 उसकी velocity v1 इसकी velocity v2 तो इसमें लिख लेना कि इसका momentum कितना है m1 v1 तो इसका momentum का component theta1 के साथ क्या होगा m1 v1 cos theta1 और इस तरफ क्या होगा m1 v1 sin theta1 क्या step clear है तो m1 v1 का momentum का component m1 v1 cos theta1 m1 v1 sin theta1 ऐसी इसका momentum क्या होगा m2 v2 इसका component क्या होगा m2 v2 cos theta2 और m2 v2 sin theta2 तो momentum के components रो करने है क्योंकि momentum xy plane में है तो एक x में और एक y में अब क्योंकि यह एक elastic collision है इसमें momentum constant रहेगा तक्कर से पहले momentum और तक्कर के बाद momentum will remain same इसको दो बार conserve करना पड़ेगा एक बार x-axis में और एक बार y-axis पहले start करते है x-axis में तक्कर से पहले x-axis में इस ball का momentum कितना है m1 u1 clear है यहां तक तक्कर से पहले और इस ball का तक्कर से पहले कितना 0 rest पे है तक्कर के बाद x का momentum देखना है पहली ball का कितना x का final कितना m1 v1 cos theta 1 क्या step clear है m1 v1 cos theta 1 m2 v2 cos theta 2 x का momentum clear है सब कुछ आपने x में देखना है तो तक्कर से पहले इसका momentum x में तक्कर के बाद इन दोनों का momentum x में यह रहा add कर दिया close equation ठीक है यहां तब अब y-axis के अंदर देखते हैं y-axis के अंदर collision से पहले इसका momentum y में ही नहीं क्योंकि यह move किसमें कर रही थी along x यह किस पर है rest पर momentum क्या 0 after collision इस ball का momentum कितना है m1 v1 sin theta 1 और नीचे वाली ball का negative लिखना पड़ेगा क्योंकि direction इसकी नीचे और वैसे भी left का momentum 0 तो right का भी क्या ना चाहिए 0 0 तभी आएगा जब एक positive एक negative समझ में आ रहा है यहां तक तो collision से पहले यह y के लोग move नहीं कर रहा था इसका momentum 0 यह rest पर था इसका momentum ऐसी 0 collision के बाद इसका momentum m1 v1 sin theta 1 और इसका m2 v2 sin theta 2 क्या आगे sin क्या आएगा negative good out इसमें तो आपके पास यह question number 1 है यह question number 2 है और क्योंकि elastic collision है to kinetic energy conserve रहेगी टक्कर से पहले energy कितनी half m1 u1 square इसकी कितनी 0 और collision के पास half m1 v1 square half m2 v2 square energy is a scalar energy का component नहीं energy का component क्या बनेगा कुछ नहीं बनेगा तो add कर दो answer क्या आगे क्या v1 v2 कैसी निगलेगा आगे कुछ भी नहीं अगर question आगया तो इस technique से solve कर ले न कोई formula नहीं तो अगर इस type का problem आया कि 2D में elastic collision solve करनी है तो concept समझ में आ रहे है इसके base पे एक ही standard question है जो आता है और वो ये question है इसमें same question है क्या कि मान लो एक ball है जिसका mass m velocity u के साथ आ रहे table पे second ball पड़ी है m जो rest पे है same question है बस फरक है कि मैंने जो theory करवाई उसमे mass m1 m2 लिया इसके अंदर mass m और m है mass same ले लिये टक्कर हुई 1m गया with v1, 1m गया with v2 making an angle of theta 1 and theta 2 तो एक result आने वाल है बड़ा important अगर दो balls है m1, m और m mass same है और दोनों की collision हो जाती है collision होने के बाद यह separate हो जाते है तो अगर यह mass same है elastic collision in 2D है तो दोनो balls will be separated by an angle of 90 degree पक्का standard result तो दो balls will be separated by an angle of 90 लेकिन कब जब mass दोनों के same है इसका मतलब prove क्या करना है theta 1 plus theta 2 का sum क्या है 90 हम इसे proof करेंगे पर objectives के अंदर numericals के अंदर इसका result standard याद करके लिखा जाता है proof आता नहीं है बस बता रहा हूं की देखो कैसे हुआ तो rule number one x-axis हाँ वही same चीज इसका momentum mv1 cos theta 1 mv1 sin theta 1 और इसका momentum mv2 cos theta 2 mv2 sin theta 2 clear है collision से पहले x-axis में momentum के इस ball का क्या mu और इस ball का क्या 0 collision के बाद mv1 cos theta 1 plus mv2 cos theta 2 first equation clear है same equation है फरक किया है कि इसमें mass mm क्या हो जाएगा cancel equation number one clear है second equation y-axis में यह move नहीं कर रहा था 0 यह move नहीं कर रहा 0 तो y का momentum कितना mv1 sin theta 1 mv2 sin theta 2 1 positive 1 negative equation number 2 तो rearrange करके आपके पास equation number 2 आ गई ठीक यहां तक तो इसमें एक equation यह है एक equation यह है और एक equation ही आ गई दोनों momentum से आ गई एक काम करते हैं squaring and adding कर देते हैं मतलब इसका square plus इसका square is equal to इसका square plus इसका square वह दो equations है दोनों के left hand side का square is equal to दोनों के right hand square right hand side के square का sum तो अगर मैं ऐसा करूँ अगर मैं ऐसा करूँ तो दोनों के left and left, right में एक का u square है एक माज 0 है तो यह equation आ जाएगी और एक और चीज़, energy conserve रहेगी तक्कर से पहले ball की energy half m u square और collision के बाद half m, v1 square half m, v2 square half m cancel तो यह equation पिसमाल के रखो तो जब आपने squaring and adding किया और आपने इसको open किया a plus b ka whole square a square b square 2ab, a square b square minus 2ab, तो यह बड़ी सी equation आई इन equations के अंदर आप ध्यान से देखो, एक यह term और एक यह term, इसमें से v1 square common तो क्या बचा? cos square plus sin square is equal to 1 इसमें से, इसमें से sin square cos square is equal to 1 तो यह term बच गई और बाक्की में से 2v1 v2 common तो यह term बच गई यह पुरी term बच गई, equal to u square तो इसके अंदर math, यह v1 square plus v2 square किसके equal है? u square तो यह वाली term इससे subtractor के 0 देगी यह term भी 0 से cut जाएगी और math में sin a, sin b, cos a, cos b होता है cos of a plus b और equal to क्या जाएगा? 0, cos of कोई भी angle 0 तब आता है, जबी angle क्या होगा? 90 proof नहीं आएगा, question क्या आएगा यह सुनो, question ही आएगा, सीधा आपको यह पता महीं लगेगा result याद है तब ही आप लगा पाऊगे, अगर दो balls है, 2-D collision है, math same है एक ball x के साथ चली गई at an angle of 30 degree, तो बोलो दूसरी ball कितने angle पर गई 90 minus 30, 60 यह result काम आएगा बस तो point समझ में आ रहा है यहां तक, application कैसे आती है इसकी, तो यह standard result है हाँ, proof मैंने इसलिए करवाया कि चलो आपको पता होना चाहिए कि कैसे किया बढ़ आपको idea समझ में आ रहा है कि किस type की problem आएगी, सीधा result आएगा आपको आपको पता होना चाहिए और यह important question है, इसको please important mark करो ऐसे questions आते हैं 2D में, important mark करो इससे, देखो इस question के अंदर क्या कह रहा हो, इस question के अंदर आपको यह mention कर रहा है कि आपके बाद 2 balls है, ठीक है, एक ball है, और suppose एक ball है, वह इस axis के along आ रही है, with a momentum of M1 V1 given, यही ball, और दूसरी ball है, वह ball ऊपर जा रही थी, with a momentum of M2 V2 होता कहें रास्ते में इनकी हो जाती है, टक्कर and stick together, चिपक गए, तो जब चिपक जाती हैं 2 bodies, कौनसी collision है, perfectly inelastic collision, perfectly inelastic collision, चिपक गए, जब यह चिपकेंगी, तो यह कहती है, चल मिलसा चल, यह कहती है, चल मिलसा चल, तो ना तो इदर जाएंगी, क्योंकि total mass क्या हो जाएगा M1 प्स M2, ना तो इदर जाएंगी, ना इदर जाएंगी कहीं बीच में जाएंगी एक इधर चारी है तो कहीं बीच में चली जाएंगी तो question यही है कि कहां जाएंगी तो पहला question है तो यह initial momentum इसका first ball का कितना है M1 V1 बना लेक्टर initial momentum इसका कितना है M2 V2 तो यह कहां जाएंगी यह calculate करने के लिए आपको क्या draw करना पड़ेगा पैलो को नाम law और वेक्टर addition लगाना पड़ेगा यह देखो तो आप क्या बोलेंगे आपके बोलेंगे कि कितने अंगल पर चली जाएंगी थीटा ना इधर ना इधर वेक्टर सम में जाएंगी V1 का square plus M2 V2 का square यह क्या गया इसका initial momentum vector sum तो तक्कर से पहले दोनों का momentum M1 V1 M2 V2 है और net momentum initial कितने है इतने है अब जब collision हो गई यह this stick together अब यह as a common body move करेंगी और मुझे पता है कि किसी भी collision में initial momentum is always equal to final momentum तो initial momentum है कितना M1 V1 का square M2 V2 का square final momentum क्या होगा चिपक गई और they will move with a common velocity ऐसी करते थे ना common velocity तो question आ सकता है find common velocity आ जाएगा answer? एक answer आ गया find common velocity so initial momentum vector sum final में M1 plus M2 into V तो एक answer और अगर angle निकालना है तो यह vector कितने है M2 V2 तो यह भी कितने है M2 V2 यह कितने M1 V1 तो अब एक काम करना इस triangle में tan theta will be equal to M2 V2 divided by M1 V1 तो theta की value क्या हैगी tan inverse M2 V2 divided by M1 V1 क्या step clear है यहां तक? यह sheet में किया हुआ है तो कैसे सोच में समझ में आ रहा है यह angle कैसे निकलेगा और यह net value कैसे निकलेगी यह आपकी sheet में किया हुआ है यह देखो यह common velocity निकाली हुई है और यह angle भी निकाला हुआ ठीक यहां तक? और एक last question हमने किया हुआ था time क्या हुआ है ठीक एक sheet थी जिसका वह भी question बीच में यह वाला question था work energy park का question था हमने अलड़ी किया हुआ है बस question रह गया था तो यह बताना है मुझे कौन सी sheet में थाच चेक करना जिसमें वह sheet आगे तीछे थी 59 है sheet number इसमें लग रहा है यह रहा यह question work park energy में अलड़ी किया हुआ है फिरसे repeat कर रहा हूँ कि एक block है M mass का bullet आया U के साथ इसके अंदर गुज गया एक अठे चल पड़े height निकालो किया था तो सबसे पहले क्या होता है जब इसके अंदर enter कर गया they will move as a common body find common velocity तो कौंसी collision perfectly inelastic to momentum conservation तो collision से पहले momentum bullet का MU block का 0 और collision के बाद common velocity V common आएगा पहले तो V common निकाला था हमने फिर हमने क्या का था V common से दोनों move करेंगे और height h attain करेंगे तो sum of kinetic N potential यहां पर यहां पर same तो यहां पर potential क्या 0 क्यों kinetic क्या half M plus M into V common का square यहां पर potential क्या M plus M into G into H और kinetic क्या इनेक्वेट कर लेते हैं V common निकाल चुके हैं solve करके h आ जाएगा तो इस तरीके से इस question को solve कर सकते हैं यहां आपने try करना है